इन दिनों मध्यप्रदेस में पंचायती एवं नगरी निकाच चुनावों की घोशनाएं हो चुकी हैं एवं तैयारियां लगभग पूरी हो गई हैं चुनावी आचार सहीता प्रभावसील है मगर कुछ सत्ता के लाल्चियों को कानून का कोई भै नहीं है सारे नियम कानून जेब में डाल कर चलते हैं और पैसों की दम पर चुनाओं में प्रभाव डालने की कोशिस में लगे रहते हैं मामला च्छतरपोट जिले के राजनगर जनपत पंचायत अंतरगत आने वाली ग्राम पंचायत पाय का है जहां बीती रात मतदान के एक दिन पूर गाउं के सरपंच प्रत्यासी द्वारा महिला मतदाताओं को लुभाने के लिए साडियां और पैसे बाटी गए तो वहीं पूरुस मतदाताओं के लिए दारु मुर्गा की पार्टी का इंतजाम भी किया गया जबकि निर्वाचन आयोग के द्वारा मतदान के 48 घंटे पूर्व से ही प्रचार प्रसार एवं सराव विक्रे पर पूर्ट या प्रतिबंध लगाने के सासन को सक्त निर्देश दिये गए हैं ऐसे में सामगरी और पैसे साडियां और सराबाट कर मतदाताओं को लुभाने का प्रयास करना चुनावी आचार सहिता का खुला उलंगान है अब देखा होगा कि जिला कलेक्टर और चुनाव आयोग इस मामले में क्या कारिवाही करते हैं विराट 24 कि छतरपूर से भारत यादाओ की रिपोर्ट